ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी matar paneer ki sabji आज हमारी इस तरह से, जिस तरह से हमने बनाया है, इस तरह से आप बना कर देखिए, उंगलियां चाटते रह जाएंगे और हर बार यही कहेंगे मटर पनीर बनाना है। तो चलिए देखते हैं मटर पनीर की रेसिपी। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देख सकते हैं पाँच से छः छः हमने ले लिए प्याज, पाँच से छः ले ली हैं हमने लाल मिर्च और अदरक और लहसुन की एक पूरी गांठी है जिसको हमने तोड़ लिया है। एक बात और गाइस, इसमें सीजन चल रहा है शादियों का, तो मन करता है कि होटल स्टाइल या शादी के स्टाइल में मटर पनीर हो, तो हम करीब करीब हम आज आधा किलो पनीर की सब्ज़ी बनाएंगे। तो देखिए थोड़ा सा क्वांटिटी में ज़्यादा है, इस वजह से ज़्यादा बनाएंगे। तो देखिए गाइस, हमने उन सब मसालों का पेस्ट बना लिया, यानी प्याज, अदरक, लहसुन और मिर्च का। और ये टमाटर हैं, इनको भी दस से बारह टमाटर हमने मीडियम साइज़ के ले लिए थे, तो इनको भी ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए सारा कुछ ग्राइंड हो चुका है। और ये जो हमारा हमारे ड्राई मसाले होते हैं तो उनको भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे, जैसे कि ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक स्पून और धनिया दो स्पून, हींग एक तीन से चार पिंच। देखिए इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। हल्दी इसमें हम नहीं ऐड कर रहे हैं, तो इसको हम मिक्स कर लेंगे मसालों को। देखिए लाल मिर्च डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने वो ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड ही कर ली है। और ये ले लिया है अपने पनीर, तो इसको हम कट करेंगे अपने हिसाब से जैसे होता है। ये देखिए देखिए हमने मटर ले ली है फिरोजन वाली, क्योंकि इस समय हरी मटर नहीं आती है, फिरोजन मटर मिलती है, तो हमने फिरोजन मटर ले ली है। इसको हम देख लेंगे, अच्छे से साफ़ कर लेंगे और इसमें डाल देंगे नॉर्मल पानी। तो ये मटर की जो बर्फ़ है वो पिघल जाएगी अच्छे से और इसको हम इसी तरह से वॉश कर लेंगे। तो देख सकते हैं जो गंदगी है, जैसे कभी-कभी ऐसा होता है कि एक आधा दाना इसमें सड़ा हुआ निकल जाता है या फिर कोई और, एक बार तो ऐसा हुआ था कि कीड़ा निकल, एक कीड़ा निकल आया था, तो इसलिए हमें इसे अच्छे से वॉश करना है और साफ़ कर लेना है। तो देखिए ये देखिए इस तरह से हमने साफ़ कर लिया है। और गाइस हम अपना पनीर ले लेंगे, इसको कट कर लेंगे। देखिए ये ऊपर ड्राई ड्राई लग रहा होगा, तो ये ख़राब पनीर नहीं है हमारा, हमने पनीर को पानी में ऐड करके रखा था डालकर, मगर वो थोड़ा सा पानी से ऊपर रहा, इस वजह से वो ड्राई हो गया। देखिए इस तरह से अपने हिसाब से क्यूब्स कट कर लेंगे पनीर के। तो जो बड़े बड़े क्यूब्स हैं उन्हें छोटा कर लेंगे। तो हम घर में बना रहे हैं इसलिए अपने हिसाब से छोटा बड़ा जिस तरह से चाहें उस तरह से कर लेंगे पनीर। तो ये देखिए हमने पनीर अपना कट कर लिया है। तो ये हमने रख ली है कढ़ाई और इसमें हमने डाल लिया है ऑयल। ये हमने मस्टर्ड ऑयल डाला है, आप जिसमें बनाना चाहें उसमें डाल सकते हैं। तो इसको खूब अच्छे से धुआंधार गर्म करना है, क्योंकि अगर धुआंधार नहीं गर्म करेंगे तो जो मस्टर्ड ऑयल में एक तीखापन रहता है ऑयल का, वो ख़त्म नहीं होगा, तो इससे हमारा पनीर ख़राब लगेगा। तो इसे देखिए हो गया अच्छे से गर्म। तो इसमें हम डालेंगे अब अपना पनीर।
और हल्का हल्का फ्राई कर लेंगे। देखिए बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस हल्का सा फ्राई करेंगे, हल्के हल्के से स्पॉट्स आ जाएं, बस इतना फ्राई करना है हमें पनीर को। तो देख सकते हैं तेज़ फ्लेम पर हल्का हल्का फ्राई कर लेंगे, मगर चलाना नहीं है बहुत ज़्यादा, क्योंकि अगर चलाएंगे तो पनीर जो आंच की गर्माहट पाकर मुलायम हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है, तो वो टूट सकता है। तो चलिए जब तक पनीर भुन रहा है तब तक मसाले की भी तैयारी कर लेते हैं। ये हमने रख दिया अपना पतीला। ये देखिए एक कटोरी ऑयल, छोटी कटोरी है हमारी, और अगर लैडल से देखा जाए यानी चिमचे से देखा जाए तो दो चिमचा हमारा ऑयल है, मीडियम साइज़ का चिमचा। देखिए चिमचे सबके घर में होते हैं, तो उस हिसाब से आप ऑयल ऑयल अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए इसको भी धुआंधार गर्म कर लेंगे और ये देखिए अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसमें डाल देंगे ज़ीरा डेढ़ स्पून के करीब। और अब इसमें हम वो जो पीस कर रखा था मसाला, बस वही ऐड कर देंगे, यानी अदरक, लहसुन, मिर्च और प्याज का पेस्ट, जिसमें सारे मसाले हमने मिला कर रखे थे। देखिए गाइस मसाले ड्राई हल्के से भिगो के अगर आप रख देते हैं दस मिनट के लिए ना, तो वो फूल जाते हैं। फूलने की वजह से वो क्या होता है, जलते नहीं हैं, इस वजह से हमने भिगो के रख दिया था। ये देखिए इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, ये दो स्पून के करीब। ये हमने धनिया वगैरह जो भिगो के रख दिया उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और फ्लेवर भी निकल कर आता है। तो धीमी फ्लेम, देखिए अभी हमने हाई फ्लेम कर रखी है, हाई फ्लेम पर मसाला भून रहे हैं। और इधर पनीर भी देखिए हमारा हो चुका है, तो इसको हम निकाल लेंगे। हल्का हल्का सा स्पॉट्स आ गए हैं पनीर पर, तो अब हम अपना पनीर निकाल लेंगे। बस बहुत ज़्यादा नहीं, हल्के से स्पॉट आने चाहिए बस। अब हम मसाला भून रहे हैं, देखिए ये देखिए गाइस हमने निकाल लिया है पनीर को अलग। और अब ये देखिए हमारा जो सब्जी का मसाला है वो लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट कुक हो चुका है। ठीक है, बस इतना ही कुक करना है। फिफ्टी परसेंट कुक हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने ग्राइंड करके रखे हुए हैं टमाटर। ये देखिए गाइस इसमें अब हम टमाटर अपने ऐड कर देंगे, जिसकी वजह से ये देखिए फिफ्टी परसेंट कुक हुआ है, यानी ऑयल हमारा दिखने लगा है। तो अब हम इसमें टमाटर की प्यूरी रखी थी वो हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए इसको भी पका लेंगे, क्योंकि देखिए टमाटर पकने में टाइम लगता है, इसलिए इसको हमने फिफ्टी परसेंट पकने के बाद डाल दिया है। और इसमें हम डाल देंगे कस्तूरी मेथी दो स्पून के करीब, और उसको ऐसे मसलते हुए डालेंगे जैसे कि जो इसमें जड़े जड़ें रह जाती हैं या जो लकड़ियाँ रह जाती हैं वो बाहर रह जाएं, पत्ती पत्ती हमारी सब्जी में ऐड हो। तो देखिए बिल्कुल।
कस्तूरी मेथी और इसको हम क्या करेंगे, मिक्स करके इसको भी फ्राई कर लेंगे। और इसमें हम डालेंगे दो स्पून नमक, या फिर आप अपनी सब्ज़ी के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब हम इसमें डाल देंगे, क्योंकि मसाले और नमक पड़ने से अच्छे से कुक होते हैं, जो भी पानी है अच्छे से जल्दी से रिलीज़ हो जाता है, तो सारा कुछ पक जाता है। तो देखिए फिर से हमारा लगभग लगभग एटी परसेंट कुक हो चुका है। तो इसमें हम घर की होममेड मलाई तीन स्पून ऐड करेंगे। देखिए एक बात और, ये मलाई वही है जो हम नॉर्मल घर में दूध उबालते हैं और उबालने के बाद ठंडा करने रख देते हैं बाहर या फ्रिज में, तो उसके ऊपर की मोटी परत जम जाती है, बस वही मलाई है। इससे गाइस हमारे मटर पनीर में ना क्रीमी क्रीमी टेक्सचर आएगा और बहुत यम्मी आएगा। देखिए मसाले अच्छे से भून चुके हैं पूरी तरह से। देखिए ऑयल भी दिखने लगा है अच्छे से मसालों में। तो बस इसको इसी तरह से हम कुक करेंगे अच्छे से। बस यही इंडिकेशन अच्छा होता है कि हमारे मसाले जब भुन जाते हैं अच्छे से ना, तो मसाले हमारा ऑयल छोड़ने लगते हैं, जो हमने ऑयल डाला है वो छोड़ने लगते हैं। तो ये देख सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे पनीर मटर। अब मटर को हम साथ में फ्राई कर लेंगे फिर से एक बार, क्योंकि मटर में थोड़ा बहुत पानी होगा तो वो भी फ्राई हो जाए, जिससे कि बहुत अच्छे से, तो ज़्यादा नहीं, एक से दो मिनट फ्राई करना होता है बस, ज़्यादा नहीं। तो ये देखिए इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए गाइस, मटर डालने के बाद में फिर से ऑयल हमारा दिखने लगा है, तो यानी मटर भी कुक अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो उसको मिक्स करेंगे और इसमें अब हम ऐड करेंगे अच्छे से पानी। जिस हिसाब से आपको पानी चाहिए बस उसी हिसाब से आप पानी ऐड कर दीजिए। ये देखिए जितनी थिक ग्रेवी चाहिए बस उतनी ही थिक आपको पानी, उतना ही पानी आपको ऐड करना। तो देखिए हमने तीन से चार ग्लास पानी ऐड कर दिया है इसमें। तो देखिए इस तरह से थिक हो गई है हमारी सब्जी, आप देख सकते हैं ग्रेवी इस तरह से हो गई। तो इसको बॉयल कर लेंगे। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा गाइस, सब्जी आप कोई भी बनाएं, एक साधारण साधारण नॉर्मल पानी डालें और दूसरा एक सब्जी में आप बॉयल करके पानी डालें, तो देखिएगा डिफरेंस बहुत अलग होगा। तो इसमें हमने बॉयल पानी ऐड किया हुआ है, तो इससे टेस्ट हमारा अच्छे से उभर कर निखर कर आता है। तो देखिए हमने बॉयल पानी डाला था, इस वजह से कितनी जल्दी से हमारी सब्जी में उबाल आ गया है। ठीक है, तो इसको अच्छे से कुक कर लेंगे मटर सॉफ्ट होने तक। ठीक है, अभी हम करेंगे लगभग लगभग दो से तीन मिनट। उसके बाद में हम पनीर ऐड करेंगे। देखिए अभी हमने पनीर नहीं ऐड करी है, तो इसको हम ग्रेवी को थिक होने तक, जितना हमें चाहिए उतनी थिक होने तक इसे पका लेंगे अच्छे से।
तो इस तरह से देखिए, अब हमारी ग्रेवी हो चुकी है तो हम इसमें पनीर डाल देंगे। तो देखिए, पनीर अभी कितनी पिचकी पिचकी सी है, मगर ये ग्रेवी में पड़ते ही जब ग्रेवी को सोक करेगी पनीर, तब इतनी यम्मी होगी। और गाइस, अगर पनीर आप मटर के साथ पहले ही डाल देंगे तो पनीर हमारी रबड़ सी हो जाएगी, चुई सी हो जाएगी, क्योंकि वो गर्माहट से सख्त हो जाएगी, तो वो फिर सोक नहीं कर पाएगी रसे को, ग्रेवी को। तो इस वजह से हमें उसी समय डालना है जब हमारी ग्रेवी अच्छे से बन जाए। और ये देखिए, एक हमने ले लिया है टेन रुपए का पनीर मसाला। तो अब हम इसे पूरा का पूरा ओपन करके ऐड कर देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं है, टेन रुपए में बस आधा किलो के हिसाब से, यानी 250 ग्राम के हिसाब से मसाला होता है, तो उसको हमने ऐड कर दिया है। चलिए अब हम करते हैं सर्व इसको, जो कि बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी। आप देख सकते हैं कलर, रंगत कितनी अच्छी आई है। देखिए गाइस, आने लगा ना देखते ही देखते मुंह में पानी। इतनी टेस्टी, इतनी यम्मी हमारी रेसिपी बन करके तैयार हुई है मटर पनीर की, कि सच में हमारे बच्चे तो खाते ही रह गए, इतना टेस्टी, बोले मम्मा बहुत अच्छी बनी है। तो आप देख सकते हैं हमारी ये रेसिपी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करें, और अपने कमेंट में बताएं कि आपको कौन-कौन सी रेसिपी आगे चाहिए। Thank you.